की बेलकम बैक माई YouTube चैनल मनमहन ब्लॉक यह यह हमारी मॉसी और यह आंटी आप लोग देख सकते हैं देखो हमारे यह आउन्ली पकवान बढ़ना है आज सूट ग्राण है लेकिन दिन में खाना नहीं बना था तो आज पकवान बन रहे और आप लोग देख सकते हैं देखिए यह ग्रामल जीवन है यह गोबर्धन पूजा जो आज नहीं हो पाई वो कल होगी और आंटे जी देखो आंटे जी क्या बना रही है आंटे जी खुद बताएंगे आंटे जी क्या बन रहा है यह दही बड़े बन रहे हैं ठीक है मौसी जी बैठी यह दादी जी है और माजी बाहर चली गए वहाप है तो आप लोग देख सकते हैं दोखो हमारे आपकवान वन रहे हैं अटी जी आणटे जी इस पकवान की स्पेस लिस्ट है देखो आप लोग देख सकते हैं और हमारी मौसी जी बताएंगे अभी कैसे बनते ही देखो अब लोग देख सकते हैं देखो यह अपने हातों से देखो कलहाई में डाल रहे हैं इस सिक रहे हैं और आँटे जी कल गोबर्धन की पूजा होगी जैसे ही और अभी माजी माजी आएंगी बढ़िया चटनी बना कि दही और अम्चुल के साथ है तो हम लोग अच्छे तरह से एंज्वाइब करेंगे खाने को अब कर देखे सकते हैं आप लोग और यह माजी बैठी हमारी देखो सब लोग राधे राधे बोला है क्योंकि आज सूर गर्ण था अब लोग राधे राधे बोलेंगे हाँ और अब हम लोग हम देखा सकते हैं कि कल जो पूजा हुए थी उसका जो स्री राम जी का दरवार मात लक्षमी गड़े जी और अब यह अब है कि मैंने फौन किया था माजी को कि मुझे खाने के साथ मेठा चाहिए तो माजी ने मुझे पूरा एक प्लेट मठाई भेजी जो आँटी जी को देख सकते हैं आप लोग कितनी मस्ती में पकवान बना रही हैं और मौसी का सही होग है देखो हां मैंने मिठाई खाली बहुत दी अच्छी आँटी ने खुद अपने हाथों से बनाई थी सुद्ध गाय गाय का दूद हुथा उससे उन्होंने खुआ बनाया था उससे फिर मठाई बनाई थी वह मठाई मैंने अब लोगों ने खाई मौसी बोलाएं कि मैंने उसी जहना बनाए रस्गोले बनाए और मिठाई बनाई वह सब को खिलाए सब को को खिलाए कि अधा अधा की ने भी खुब कर शोले खाए पटाके जलाए हमारी बैठी है माजी हम लोग ने ये तोहर बहुत खीड़े से इंजॉय किया और आज जो है सुर्गन था अपकल गोबर्धन की पूजा होगी उसके बाद भाई दूज कड़ी बनेंगी चावल बनेंगी कड़ी चावल सब कुछ बनेगा पूजा होगी पूजा भी होगी तो अब सब्के पास मईंट लोग में अंगले ब्लॉक में यह प्लिए श्री राम यह महाद्यों हर महाद्यों यह श्री लक्षिमी ज़्य जी दुख्यशन लोग में आप लोग मेरे इसी ब्लॉग को देखने मुझे श्क्राइब करें अप्योंग्